Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. प्यारे बच्चों, सभी का युवराज बैच में आप स्वागत है और चल रहा है science crossword puzzle. And Yuvraj, ये कौन सा लेक्चर होने वाला है?
फोर्थ।
फोर्थ लेक्चर होने वाला दोस्तों। तो साइंस क्रॉसवर्ड पजल में हम साइंस के कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं और हम यहाँ पे क्रॉसवर्ड करेंगे साइंस की। क्लास फाइव लेवल तक की साइंस है और इनका मेन मोटिव है साइंस ओलंपियाड, एनएसओ, ओके, और आपके जो केंद्रीय सॉरी आपके जो Navodaya विद्यालय और सैनिक एग्जाम जो होते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है।
Navodaya.
और भी जो एग्जाम्स होते हैं स्पेशली जैसे कि टीईटी कह लो और पीआरटी कह लो, तो पीआरटी में और टेट में इसके काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी आते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो टॉपिक कौन सा भाई, हमारा पहला टॉपिक कवर करेंगे।
Reproduction of plant.
Okay भाई साहब, बता दिया युवराज ने। इसके पहले हम काफ़ी सारे क्वेश्चन कर चुके हैं। I think यहाँ से हम लोग को न्यूट्रिशन एंड हेल्थ तक करना है। न्यूट्रिशन एंड हेल्थ कर लिया क्या हम लोगों ने?
नहीं करा।
Okay, so nutrition and health, wait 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 wait, nutrition and health कर लिया हम लोगों को।
wait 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 wait, हाँ कर लिया हम लोग, कर लिया।
चैप्टर नंबर वन से चैप्टर नंबर छः तक आज करेंगे हम लोग complete.
The nervous system.
थोड़ा सा बायोलॉजी का पार्ट है दोस्तों, और आप लोग को पता होगा बायो जिन लोग को इंटरेस्ट नहीं होता, जैसे मेरे को बायो में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट, फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो मेरे को बहुत मज़ा आता है, बट बायो में मेरा इंटरेस्ट दोस्तों थोड़ा सा कम है। तो बायो में उतना बढ़िया बेहतर आपको नहीं बताता हूँ जितना अच्छा मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री बताता हूँ। क्यों युवराज?
हाँ।
ठीक है ना। चलो फिर भी काम चलाओ तरीके से सीखते हैं यार, देखते हैं क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन में। भाई पहला क्वेश्चन देखिए, पहले क्वेश्चन को देखने के पहले भाई कुछ पिक्चर देख लेते हैं। चैप्टर का नाम है reproduction in plant. Reproduction in plant, तो भाई रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है?
plant.
Producing their own one similar, मतलब अपने बच्चे पैदा करना। अब बच्चों में कौन कौन बच्चे पैदा करता है? देखो भाई साहब, हम तो बच्चे पैदा करते ही हैं, इंसान तो बच्चे पैदा करते हैं, जानवर भी बच्चे पैदा करते हैं, बिल्ली का बच्चा बिल्ली, कुत्तों के बच्चे कुत्ते, ऐसा नो। ऐसे ही पौधों के बच्चे भी पौधे होते हैं। और मजे की बात है, आम के पेड़ का बच्चा आम के पेड़, आम का पेड़ ही तो होगा, बोलो है ना।
हाँ।
आम का पेड़ अनार के पेड़ तो पैदा नहीं करेगा, आम का पेड़ आम के पेड़ ही पैदा करेगा। बोलो यस और नो।
यस।
ये देखिए भाई <clears throat> यहां पर देखिए, ये देखिए लीफ से पैदा हो रहा है। क्या हो रहा है?
लीव्स।
लीफ से, मतलब पत्तियों से नए पौधे बन रहे हैं, पत्तियों से नए पौधे बन रहे हैं। ये देखिए कुछ स्ट्रक्चर आपके सामने दिखाई दे रहा। अभी तो इसका नाम मैं आपको विंड मिल नहीं है, ये एक बायोलॉजिकल प्लांट है, अभी बताऊंगा इसका नाम।
विंड मिल टाइप लग रहा है।
ये देखिए ये बंदा क्या कर रहा है, ये जो है ये फार्मर है, ये धान अलग कर रहा है और हस्क अलग कर रहा है, मतलब भूसा अलग और धान अलग।
फार्मर है।
ओके, ये देखिए ये क्या है, ये सीड्स हैं और सीड्स में से यहाँ पे क्या अंकुरित हो रहा है, स्प्राउट्स निकल रहे हैं।
स्प्राउट।
आइए बात करते हैं, तो चैप्टर की देर नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला देखते हैं भाई, plants like reproduces from leaves. ऐसे प्लांट, ऐसा कौन से पौधा होता है जो लीफ से रिप्रोड्यूस करता है? बेटा इसका नाम याद कर लो, ब्रायोफाइलम। ये जो पार्ट पौधा आपको निकल रहा है ना, तो इसको बोलते हैं ब्रायोफाइलम प्लांट्स। क्या बोलते हैं? हाँ, इन कम प्लांट्स की जो प्रजाति होती है इनको बोलते हैं अपन ब्रायोफाइलम।
ब्रायोफाइलम।
क्या बोलते हैं?
ब्रायो
जी हाँ, तो इसका स्पेलिंग तो मैं आपको बता ही दूं, ब्रायोफाइलम का B R Y O bryo P H Y double L U M, Bryophyllum. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। The process by which seeds are scattered away from the mother plant, the process by which seeds are scattered away from the mother plant. Mother plant मतलब मदर प्लांट, ओके, जो उनकी मेन पौधों की माँ होती है, उससे जो प्लांट्स के बच्चे होते हैं वो दूर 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 उसके जो सीड्स होते हैं वो दूर दूर चले जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस को बोलते हैं dispersal. D I S P E R S A L. जैसे आपकी स्कूल में बोलते होंगे कई बार डिस्पर्स, जब प्रार्थना हो जाती है तो क्या बोलते हैं लास्ट में? डिस।
खत्म होती है।
हाँ, जब खत्म हो जाती है तो बोलते हैं डिस्पर्स, मतलब अपने अपने जगह जाओ, तो कक्षाओं में जाओ, तो ये इसका नाम कहलाता है डिस्पर्सल।
जगह कक्षा में। प्रस्थान भी
प्रस्थान करो, हिंदी में प्रस्थान करने बोलते हैं, ये डिस्पर्सन, डिस्पर्सल बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, method of separating grains from the plant stalks by beating the stems against a hard surface. हाँ भैया, ये एक बहुत ही हार्ड सरफेस है, इसमें ये जो है ये प्लांट्स के स्टेम को लेकर के बार बार इसमें कूटेगा, इसको इस पर झटका मारेगा भाई। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं थ्रेसिंग। क्या बोलते हैं?
थ्रेसिंग।
ये जो बंदा कर रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? थ्रेसिंग। चलो अगला, डेंडिल dandelion seeds are carried away by. Dandelion seeds, dandelion कोई प्लांट होता है भैया, उसके सीड जो होते हैं उसको दूर कौन ले जाता है? उसको हवा दूर ले जाती है, तो that is called wind. Dandelion plant के सीड को कौन दूर ले जाता है? हवा ले जाती है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बोगैनविला ग्रोज बाई। भाई बोगैनविला जो होता है, बाउगैनविला देखा तूने? बाउगैनविला नहीं देखा है? बाउगैनविला के हिंदी में मुझे नहीं पता यार बाउगैनविला क्या होता है, वेट करो थोड़ा सा। बाउगैनविला, ओके, तो ये देखिए गूगल आपके सामने, ये प्लांट आपने देखा होगा घर वगैरह में लगे हुए, इसमें बहुत सारी लाल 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 पत्तियां निकल आती हैं। ओके, तीन पत्तियां हुआ करती हैं आजू बाजू, इसको बोलते हैं बगनवेलिया या बोगनवेलिया। देखो इसको हिंदी में बोगनवेलिया बोला गया है, इसको हम लोग गांव में बगनवेलिया बोलते हैं। तो बगनवेलिया में जो कह रहा बगनवेलिया कैसे होता है, तो भैया बगनवेलिया को लगाने के लिए उसकी छोटी सी डंडी ले आओ जिसको कलम बोलते हो। क्या बोलते हो?
कलम।
कलम। तो भैया इसको बोलते हैं स्टेम कटिंग। क्या बोलते हैं इसको?
Stem cutting.
Stem cutting. छोटी सी इसकी कलम ले आइए काट करके और जमीन के अंदर गाड़ दीजिए, छोटा सा इसका स्टेम होगा काट करके ले आइए। ऐसे गुलाब भी कैसे होता है, गुलाब को भी स्टेम से लगाना पड़ता है। किससे लगाना पड़ता है?
स्टेम से।
हाँ, स्टेम से लगा दीजिए और ये ग्रो हो जाता है। तो बगनवेलिया भी जो होता है स्टेम कटिंग से हुआ करता है। चलो अगला, following of a seed stores food for the baby plant inside it. भाई साहब कह रहा है कि <clears throat> किसका सीड जो होता है food for the baby plant, baby plant के लिए फूड जो है स्टोर करके रखता है।
तो इसका आंसर है C O T Y L E D O N S, cotyledons, C O T Y L E D O N S. ये एक जो सीड होता है जो अपने बेबी प्लांट के लिए स्टोर करके रखता है, क्या खाना स्टोर करके रखता है।
खाना।
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्या है, कह रहा crops grow in the winter season. भैया विंटर सीजन में होने वाली क्रॉप्स को आप क्या बोलते हैं? ऐसी क्रॉप्स जो विंटर सीजन में होती हैं, विंटर सीजन में जिनको लगाया जाता है, उन क्रॉप्स को क्या बोलते हैं? तो बच्चों जैसे गेहूं होता है ना, गेहूं, गेहूं भी विंटर सीजन में लगाया जाता है, है ना। इस समय जैसे गेहूं ठंड चल रही ना, तो अभी गेहूं की प्रोडक्शन हो रही, मतलब गेहूं हो रहा है, अभी खेतों में गेहूं है और कुछ ही दिनों बाद, एक महीने बाद गेहूं की कटाई शुरू हो जाएगी।
हाँ।
तो गेहूं ठंड में बुआ जाता है तो उसको बोलते हैं राबी क्रॉप्स।
राबी राबी क्रॉप।
क्या बोलते हैं? राबी क्रॉप्स। और जो फसल जो होती है गर्मी में बोई जाती है उनको बोलते हैं खारीफ। क्या बोलते हैं?
खारे।
खारीफ। हाँ, तो खरीफ या खारीफ बोलते हैं। चलिए अगला question, the agriculture practice is loosening soil, Rabi, R A B I, sorry B I, R A B I.
spelling गलत है।
अगला देखिए फिफ्थ पॉइंट क्वेश्चन है कि the agriculture practice for loosening soil, soil को पुलपुला कराया जाता है ना, सॉइल को पुलपुला कराया जाता है, ओके। तो लूजनिंग सॉइल इज कॉल्ड, हाँ सॉइल को मुलायम किया जाता है, इसको बोलते हैं प्लफिंग। क्या बोलते हैं?
फ्लफी।
प्लफिंग, प्लूइंग भी बोलते हैं कुछ कुछ लोग, अब प्रोनाउंसिएशन मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, प्लूइंग बोलते हैं, प्लफिंग बोलते हैं, P L O U G H I N G, okay, ploughing. अगला क्वेश्चन है stem that run along ground are called, ना ना क्रीपर्स नहीं, स्टेम है, स्टेम है जो run along the ground, run along the ground are called runners.
creepers runners.
बिल्कुल सही, ऐसा स्टेम जो ग्राउंड के अलोंग रन करता है उसको हम क्या बोलते हैं? रनर बोलते हैं। The outer covering of the seed, seed की जो सीड, बिल्कुल सही, सीड की आउटर कवरिंग को बोलते हैं सीड कोट।
और ये मैं पढ़ा हूँ सीड कोट।
देखा आपने चना देखा ना, चना सीड होता है, उसका जो black black colour, brown brown colour का पार्ट होता है, that is called seed coat.
हाँ।
क्या कहलाता है वो?
और उसके अंदर कोई गोल्डन कलर का
तो उसको बोलते हैं सीड कोट। चलिए अगला देखते हैं प्लांट लाइफ। अगला चैप्टर हमारा प्लांट लाइफ।
प्लांट लाइफ।
प्लांट लाइफ को देखने के पहले भैया देख लें इसमें डायग्राम कौन से। तो ये देखिए आपके सामने ये मटर दिख रहा है, ओके, ये पी, मटर को पी बोलते हैं।
मटर मटर।
ये देखो ये आलू है, तो ये आलू को अगर आप जमीन में गाड़ देते हो तो, तो आलू उसी से उग जाता है ना, तो आलू में से ही आलू निकल जाते हैं।
आलू को तो फिर उससे
ये जो आलू में छोटे छोटे पार्ट दिखाई देते हैं इनको बोलते हैं बड्स। क्या बोलते हैं?
बर्ड
ये देखो ये नारियल है और नारियल पानी में गिर रहा है भाई साहब, पानी के बगल में लगा है तो नारियल गिर रहा है। और ये इंसान देखो, ये इंसान जो है देखो अनाज को हवा में चला रहा है, तो हल्का जो उसका छिला हुआ पार्ट होगा वो दूर गिरेगा और भारी वाला अनाज पास में गिर जाएगा।
वो
ओके,
हाँ ये नीचे वाली जो थी ना, ये वाली, ये ट्रेवल कर रहे हैं बीच वो
हाँ अच्छा कोकोनट ट्रेवल कर रहे हैं
ट्रैवल कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे ट्रैवल करते हैं बीच बीच बीच।
ऐसा। चलिए बीच पे ट्रेवल करते हैं, आपका ये कहना। चलिए आइए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर सबसे पहला है। Okay, is cutting down of the crops either by hand और मशीन। क्रॉप्स को कट करना, अभी देखा था आपने कि क्रॉप्स को वहां पे बंदा क्या कर रहा था, वो बंदा जो है पटक पटक करके उसके छिलकों को अलग कर रहा था, उसको बोलते थे थ्रेसिंग।
वो झाड़ रहा था,
क्या बोलते थे?
Threshing
Threshing. Is cutting down of crops either, मगर क्रॉप्स को काटना, क्रॉप्स को काटना, हसिया लेकर के देखा होगा गांव में लेडीजें काटती हैं, मजदूर लगे होते हैं, उसको बोलते हैं हार्वेस्टिंग।
काट रहा, हाँ
क्या बोलते हैं? जी हाँ, हार्वेस्टिंग।
हार्वेस्टिंग, हाँ
तो बड़े बड़े आजकल हार्वेस्टर आते हैं और बड़ी बड़े हार्वेस्टर से क्या होता है, क्रॉप्स कट जाती हैं।
हाँ
पहले तो लोग बहुत समय लगाते थे, महीनों महीनों फसल कटती थी, बट आजकल क्या आ गया, हार्वेस्टर। क्या आ चुका है?
हार्वेस्ट।
और आगे कटर लगा रहता है और हार्वेस्टर बहुत तेजी से फसलों को काटता है। ये देखिए आपके पास में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कितने बड़े बड़े हार्वेस्टर, ये देखो भाई इतने बड़े खेत में चल रहा है और पूरी फसल को ये काटता है। नहीं तो पहले पहले कितने सारे मजदूर लग मजदूर लगे रहते थे और वो लोग काटते थे।
तो तो
तो ये मॉडर्न हार्वेस्टर आजकल इससे चलते हैं। तो क्या बोल रहे हो भाई?
तो फिर ये लोग करता है तो फिर ये लोग बटोरते कैसे?
हाँ ये देखो, ये पीछे से एक पाइप जा रहा है, ये पूरे फसल को अंदर की तरफ राउंड राउंड करता है और उसको ले जा करके पीछे से यहाँ से निकाल देता है ना, या कलेक्ट कर लेता है एक जगह पे, अंदर कलेक्ट कर लेता है और फिर जा करके जो होता है एक जगह पे कोने पे जा करके काट के उसका गट्ठा बना करके अलग अलग कर देता है।
और वो किसान लोग
बोलो क्लियर हो गया?
हाँ।
हाँ, तो ये कहलाता हार्वेस्टर। ओके, तो क्या है, the practice of growing crops on a large scale. एक मिनट, सॉरी हार्वेस्टर हो गया। अगला क्वेश्चन है कि the practice of growing crops, crops को उगाना बड़े लेवल पे, लार्ज स्केल मतलब बड़े लेवल पे, क्या कहलाता है? एग्रीकल्चर। क्या कहलाता है?
एग्रीकल्चर,
एग्रीकल्चर, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं कृषि। क्या बोलते हैं?
कृषि, हाँ
Agri, C U L T U R E, agriculture.
तो कृषि तो किसान को भी कहते हैं ना।
हाँ, कृषि नहीं, कृषि किसान नहीं होता, किसान का काम कृषि होता है और किसान का ही संस्कृत का नाम है कृषक। क्या नाम है? कृषक, किसानी करने वाला कृषक कहलाता है। अगला है <clears throat> ferns reproduce from, ferns reproduce from, ferns जो होते हैं, फर्न्स रिप्रोड्यूस कहाँ से होते हैं?
फंड्स क्या
तो आंसर है फर्न्स जो रिप्रोड्यूस होते हैं स्पोर से होते हैं। किससे होते हैं? स्पोर्स से। देखिए तो हम फर्न्स की बात कर रहे थे कि फर्न्स कैसे रिप्रोड्यूस होते हैं। तो फर्न्स जो होते हैं वो इस तरीके से, ये तो <coughs> देखिए इसके ऊपर जो स्पोर दिखाई दे रहे हैं, ओके, ये इससे रिप्रोड्यूस होते हैं। किससे होते हैं? स्पोर से। <coughs> तो ये फर्न्स है और ये किससे रिप्रोड्यूस होते हैं, मतलब किससे फिर से पैदा होते हैं? स्पोर से।
कोर्स
<coughs> चलिए अगला देखिए, method of separating chaff from the grains, अनाज से उसका चाफ यानी भूसा अलग करने की प्रोसेस को using the wind, by the wind, मतलब इस तरीके से ये हवा में दिखा करके अलग अलग करते हैं। इसको क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को बेटा? इस प्रोसेस को बोलते हैं विनोइंग। क्या बोलते हैं? Winnowing. W I double N O W I N G, इसको विनोइंग बोला करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए टेंथ वाला, seeds of plant are dispersed by water. तो ये तो आपने अभी भी बताया था किसके बीज जो होते हैं, किसके प्लांट के बीज, किस प्लांट के बीज जो होते हैं पानी के द्वारा डिस्पर्स, मतलब एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाते जाते हैं। कोकोनट एग्जाम्पल बिल्कुल सही।
कोकोनट।
जो कोकोनट के बीज हुआ करते हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक आप बड़ा आराम से उनको ईजिली वो ट्रेवल कर जाते हैं, तो बीच में एक जगह से दूसरी जगह के बीच तक पहुँच जाते हैं।
हाँ।
चलो अगला क्वेश्चन देखो।
कोस्टल एरिया में ऐसे भी होता है।
ओके चलिए अगला देखिए, rice is an example of किस टाइप का क्रॉप है? राइस यानी चावल खारिफ क्रॉप है। कैसी क्रॉप है?
खाए।
खारिफ क्रॉप है। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखिए, the agriculture practice of supplying water in the field.
वो मैं भी पढ़ा।
Agriculture practice में वाटर सप्लाई करना क्या कहलाता है?
स्प्रिंग्स।
सिंचाई कहलाती है, जिसको बोलते हैं इरिगेशन। क्या बोलते हैं?
इरिगेट।
इरिगेशन। इरिगेशन का तरीका है स्प्रिंकलर, मगर उसने कह रहा कि एग्रीकल्चर में प्रैक्टिस ऑफ सप्लाइंग वाटर, पानी सप्लाई करने के काम को क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं इरिगेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process of by which seed develops into a seedling on getting air water and warmth. आपने देखा होगा बचपन में आपने एक्टिविटी की होगी, आप एक सीड ले गए होंगे और मिट्टी के नीचे आप उसको दबा देते हैं, कुछ दिन के बाद देखा होगा तो उसमें से पौधा निकल जाता है। यस और नो, है ना?
यस।
इस एक्टिविटी को आपके स्कूल में भी कराया गया था। इस एक्टिविटी को क्या बोलते हैं वही पूछ रहा है कि इसको पानी, वाटर और थोड़ी सी गर्मी दोगे तो सीड जो होता है वो प्लांट छोटा सा बन जाता है। इस एक्टिविटी को क्या बोलते हैं बेटा? इसको बोलते थे जर्मिनेशन। क्या बोलते थे इसको?
हाँ ये मैं पढ़ा हूँ।
जी हाँ, ये जर्मिनेशन एक्टिविटी होती थी, है ना, इसमें से छोटे छोटे प्लांट निकलते थे। Seeds of a pea plant are scattered by, seeds of a pea plant are scattered by, जो पी प्लांट के सीड्स होते हैं खेत में जो लगे होते हैं ना, सी इस तरीके से बिखर जाते हैं। इस तरीके से क्या होते हैं? बिखर जाते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं एक्सप्लोजन। क्या बोलते हैं बेटा?
एक्सप्लोजन।
एक्सप्लोजन। वैसे एक्सप्लोजन का मतलब होता है धमाका, मगर यहाँ भी इसका नाम दिया गया, ऐसा कोई धमाका नहीं होता है खेत में, बट इस प्रोसेस का नाम दिया गया है explosion. Potatoes have buds is called. भाई बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है ये। पोटैटो इसके ऊपर छोटी छोटे बड्स हुआ करते, इनको बोलते हैं आलू की आंख। क्या बोलते हैं?
अरे बाप
आलू की आंख। तो ये कहलाती हैं आईज। क्या कहलाती हैं?
रे।
आईज। तो इसको आईज बोलते हैं। तो पोटैटो के ऊपर जो बड्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं?
आइस।
आईज। जी हाँ, ई वाई ई एस, आंख। क्लियर हो गया। चलिए अगला देखते हैं क्रॉसवर्ड पजल। भाई एडप्टेशन इन एनिमल। एडप्टेशन का मतलब क्या होता है? एडप्टेशन का मतलब होता है आज हम लोग घर में हैं, आज हम लोग घर में हैं तो हम लोग देखो यहाँ पे हीटर लगाते हैं, ठंड से बचने के लिए कपड़े पहनते हैं, गर्मी आती है तो पंखा चलाते हैं, कूलर चलाते हैं, एसी चलाते हैं, यस और नो? तो ये हम एडप्टेशन मतलब अनुकूल हो जाते हैं।
यस
मगर सोचो कि बहुत साल पहले इंसान जब आदि मानव था तो इंसान पत्ते की छाल पहनता था, उसके पास कपड़े नहीं थे, उसके पास ठंड से बचने का पत्तों की छाल पहनता ना, या जानवरों को मार करके उनका कोट, कोटिंग पहन लेता था।
आदि मानव आदिवासी। इसकी छाल टाइगर की
तो देखो इंसान क्या होता है, जिस माहौल में रहता ना उस माहौल में वो एडाप्ट हो जाता है। क्या हो जाता है?
अडॉप्ट
एडाप्ट हो जाता है। तो इसको बोलते हैं एडाप्टेशन। क्या बोलते हैं इसको? एडाप्टेशन। अभी हम लोग इंडिया में हैं, हम लोग गर्मी ठंड झेल लेते हैं, मगर ठंड हम लोग बहुत ही मुश्किल से झेल पाते हैं। हमारे यहाँ मुश्किल से मुश्किल कितना टेम्परेचर जाता है, वन डिग्री हो गया, जीरो डिग्री जाता है। कितना जाता है?
जी।
Zero degree. But Russia के लोगों की सोचो जो हर पूरे साल लगभग माइनस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड इतने कम टेम्परेचर में रहते हैं, जिसमें बर्फ़ जम जाती है। क्या जम जाती है?
बर्फ़।
बर्फ़ जम जाती है। तो वो उन लोग क्या कर चुके हैं? अडॉप्ट कर चुके हैं। उन लोग क्या कर चुके हैं?
अडॉप्ट तो फिर ये कनाडा साइड वाले लोग क्या क्यों
अडॉप्ट। हाँ, वही कनाडा की भी बात कर रहा हूँ मैं। कनाडा के लोग भी बहुत ठंड में रहते हैं, गर्मी उतना उन लोग को नहीं, गर्मी झेलनी पड़ती है। वो लोग ठंड के एडाप्टेशन कर चुके हैं, वो ठंड के अनुकूल हो चुके हैं। मगर इंडिया में आते हैं तो उनको बहुत परेशानी होती है, क्योंकि इंडिया गर्म जलवायु, कैसी जलवायु यहाँ की? गर्म है। आइए तो क्रॉसवर्ड पजल में देखते हैं। देखो भैया ये सांप है और ये देखो ये सांप के ऊपर का पैचेस दिखाया गया है। ये दिख रहा है आपको पैचेस? ये सांप के ऊपर का पैचेस है। ये तो जानते होंगे बहुत ही खतरनाक जानवर होता है, पॉर्क्यूपाइन होता है, ठीक ना।
पॉर्क्यूपाइन
ये देखो ये कोई कोई सा जानवर का मेरे ख्याल से स्केल्टन दिया हुआ है। ये जगह जानते हो तुमने देखी कभी? इस जगह को क्या बोलते हैं? इसमें कौन रहता है?
एंड
<coughs> बताओ।
स्नेक
स्नेक्स वगैरह कुछ रहते हैं, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े रहते हैं। चलो खैर देखते हैं, क्वेश्चन आएगा तो अब समझ में आएगा। अगले देखते हैं, है ना। <coughs> तो और हो सकता है ये आंट भी हो, आंट भी लगभग लगभग ऐसे ही लगभग होते हैं।
आंटिल आंटिल तो वोल्केनो टाइप होता है बड़ा नहीं होता।
चलिए अच्छी बात है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, वर्कशीट नंबर आपकी क्रॉसवर्ड कौन सी चल रही, थ्री चल रही है।
थ्री चल रही है।
तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा, क्वेश्चन नंबर वन कह रहा birds have modified four limbs called. Birds के पास जो होता है मॉडिफाइड फोर लिम्स हुआ हुआ करता है, उसको हम क्या बोलते हैं? फोर लिम्स। बर्ड के पास मॉडिफाइड फोर लिम्स हुआ करता है, उसको हम बोलते हैं विंग्स। विंग्स यानी बर्ड के पंख। ओके, इनके मॉडिफाइड फोर लिम्स को पंख बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए। चलिए मैं आपको यहाँ पे फोर लिम्स के बारे में बता देता हूँ। देखिए क्या होता है कि इंसान के पैरों की एक आकृति होती है जिसकी वजह से वो चल पाता है कहीं पर। देखिए ये इंसान के फोर लिम्स हैं। ओके, आ, अब देखिए यदि आप पैरट्स की कोई बात करते हैं तो ये इसके फोर लिम्स हैं। अब ये देखो चमगादड़ की फोर लिम्स है, एक दो तीन चार, ये इस तरीके से। तो ये क्या हो गई है? मॉडिफाइड हो गई है। क्या हो गई है?
मॉडिफाइड
मॉडिफाइड। अगर आप इस टिड्डे की फोर लिम्ब देखो तो अलग तरीके से इसके चार पैर हैं, दो आगे दो पीछे, जितने भी होंगे।
मतलब फोर लिम्स इसकी अलग अलग है। तो बर्ड के क्या होते हैं, ये जो ये जो होते हैं ना, ये सारे के सारे पार्टी आपस में ज्वाइन हो जाते हैं इस तरीके से और बन जाते हैं बर्ड, उनके पंख बन जाते हैं। मतलब वही जो उनके पैर थे वो क्या हो गए, फोर लिम्स बन गए, है ना। तो birds have modified fore limbs are called wings. मतलब बर्ड की जो फोर लिम्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, विंग्स बोलते हैं। चलो अगला question, porcupine.
हाँ।
Porcupine body is covered by the sharp. भाई पोर्क्यूपाइन जो बॉडी होती है बहुत नुकीले, किससे कवर होती है?
हॉर्न्स
थॉर्न से, कांटों से। इनको बोलते हैं स्पाइंस बोलते हैं। इनको क्या बोलते हैं?
स्पाइस लेकिन लगते कांटे
हाँ, इनको इस, हाँ बहुत कांटे होते हैं, इनको स्पाइंस, कांटे ही होते हैं वो, ओके। और ये स्पाइंस हुआ करते हैं। अगला क्वेश्चन है question number seven, two back limbs of animal are called. Two back limbs of animal are called. जो बैक लिम्स होती है एनिमल की, वो जो पीछे के बैक लिम्स होते हैं, ओके, उनको क्या बोलते हैं?
पीछे के दो पैर।
उनको बोलते हैं हिंडी लिम्स। क्या बोलते हैं?
हिंदी
हाँ, हिंदी लिम्स, हिंडी लिम्स बोलते हैं उनको। अगला, ability to move from one place to another is called. एक मतलब जैसे भी जानवर हुआ करते हैं कुछ ना, वो एक जगह से उठ करके दूसरी जगह आ जाते हैं। जब ठंड पड़ती तो गर्म जगह पे चले गए, गर्म है तो ठंड प्लेस पे चले गए।
जैसे
तो ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाना, इस एबिलिटी को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं लोकोमेशन। क्या बोलते हैं?
लोकोमोशन।
लोकोमेशन। और ये बर्ड्स में बहुत ज़्यादा होता है। जो बर्ड्स होती है ना, वो बच्चे पैदा करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे चली जाती हैं, ओके, फिर बच्चे पैदा करके वापस आ जाते हैं।
और इस
इंडिया में भी बहुत सारी विदेशी बर्ड्स आया करती हैं, हाँ ठीक है ना, बहुत सारी विदेशी बर्ड्स आती हैं और उनको देखने के लिए सेंचुरीज, बर्ड सेंचुरीज भी बनाई गई हैं, लोग देखने जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, body of the reptile covered with a layer of hard and overlapping structure. आपने देखा होगा गिरगिट को, गिरगिट के ऊपर की जो बॉडी होती है, ये देखो, ये रेप्टाइल है, सांप है, इसके ऊपर का जो स्ट्रक्चर होता है बहुत हार्ड होता है। इस हार्ड स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? इस हार्ड स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्केल्स। क्या बोलते हैं इसको?
के
S C A L E S, इसको बोलते हैं स्केल्स। अगला, oxygen react with food produce energy by the process is called. भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि जो फूड होता है, ऑक्सीजन फूड के पास आता है, फूड को ब्रेक करता है और एनर्जी निकलती है, ओके, इसको क्या बोलते हैं? ऑक्सीजन जब रिएक्ट करता है हमारी बॉडी में फूड के साथ, फूड टू प्रोड्यूस एनर्जी, इसको बोलते हैं रेस्पिरेशन। क्या बोलते हैं इसको?
मैं कभी नहीं पढ़ा।
रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना। रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना एक तरीके से। तो सांस लेने में जब क्या होता है, आप ऑक्सीजन लेते हो तो आपका ऑक्सीजन अंदर जाता है और फूड को ब्रेक करता है, दैट इज कॉल्ड रेस्पिरेशन। समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे आइए। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है is a place where the animal lives grows and reproduce. उस जगह का नाम बताओ, उस जगह को क्या बोलते हैं जहां पर एनिमल रहते हैं, ग्रोज करते हैं, बढ़ते हैं और बच्चे पैदा करते हैं, उसको बोलते हैं हैबिटेट। क्या बोलते हैं?
हैबिटेट।
हाँ, उस जगह को बोलते हैं हैबिटेट, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन नंबर,
अच्छा मतलब वो किसी वो किसी जानवर का हैबिटेट।
हाँ एग्जैक्टली, वो हैबिटेट है, उस प्लेस का नाम हैबिटेट होता है। अगला, beneath the lungs lie a dome shaped muscle is called. Beneath the lungs lies a dome shaped muscle calls. Okay, <clears throat> देखिए ये जो है लंग्स के नीचे, फेफड़ों के नीचे, लंग्स के नीचे, beneath the lungs lies a dome shaped muscle, dome shaped muscle हुआ करती है, इस तरीके से डोम शेप्ड मसल हुआ करती है, ये जो दिख रही है आपको, ये डोम जैसी मसल है। लंग्स के नीचे डोम मतलब ऐसा वक्त घुमा हुआ, घुमा हुआ मसल होती है। इस मसल को क्या कहते हैं? इस मसल को बोलते हैं डायफ्राम। क्या बोलते हैं?
Diaphragm.
D I A P H R A G M, इस मसल को बोलते हैं डायफ्राम। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, worms had no limbs. Worms मतलब कीड़ों के पास कोई लिम्स नहीं होती है। दे वो क्या करते हैं, जिनमें लिम्स नहीं होती है वो क्या किया करते हैं, क्रॉल करते हैं, उनको बोलते हैं स्लिथर।
क्रॉल,
क्या बोलते हैं? स्लिथर या crawl, S I L T H E R, S I L T H E R, slither on, on ground.
Crawl भी लिख सकते हैं।
हाँ हाँ, can directly absorb oxygen dissolve in water. कौन ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर सकता है जो पानी में घुली होती है? ओके, कौन ऑक्सीजन को डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर सकता है?
फिश,
नहीं, देखिए, वो कह रहा कौन, कौन एब्जॉर्ब कर सकता है।
Aquatic animals.
Okay, aquatic animals की कौन सी जगह है? तो गिल्स हुआ करते हैं, गिल्स एब्जॉर्ब कर लेता है।
हाँ,
ओके, और इसको स्पॉन्जेस भी बोलते हैं, S P O N G E S, sponges.
Gills first second की
ये देखिए आपके सामने स्पॉन्जेस की पिक्चर बनी हुई है। तो ये जो स्पॉन्जेस समुद्र के अंदर इस तरीके से बने होते हैं, और ये क्या करते हैं, ये ऑक्सीजन को जो होते हैं ना, ये ऑक्सीजन को स्टोर कर लेते हैं। जो पानी के अंदर ऑक्सीजन हुआ करती है उसको ये स्टोर कर लिया करते हैं, इनको स्पॉन्जेस बोलते हैं।
क्या
समझ में आया? तो डायग्राम में ये बने, एक्चुअली डायग्राम में ये जो था ये पानी के अंदर का, मैंने पानी देखा नहीं था, इनको बोलते हैं अपन स्पॉन्जेस। क्या बोलते हैं बेटा?
स्पॉन्जेस।
हाँ, तो गिल्स तो वो है जिससे वो मछलियाँ सांस लेती हैं, तो इसका करेक्ट आंसर स्पॉन्जेस है। Sponges can directly absorb oxygen dissolve in water. चलिए अगला चैप्टर है एनिमल लाइफ।
हाँ तो फिर
एनिमल लाइफ में देखिए आपके सामने ये एक चिड़िया आपको दिखाई दे रही, बर्ड है, ये बर्ड का बच्चा है।
कीवी लग रही है मुझे, कीवी लग रही
ये देखिए ये तो मक्खी टाइप है। ओके, ये टाइगर है और ये स्नेल है, ठीक है ना।
टाइगर, स्नेल है,
आइए बात करते हैं, इस पर क्वेश्चन देखते हैं। अ, तो वर्कशीट नंबर कौन सी चल रही है बच्चों, नोट कर लीजिए, 4 नंबर क्रॉसवर्ड पजल चल रहा है। Spirals lead to a network of Q tubes, spirals lead to a network of cube.
Tubes Antennas.
Tubes, tubes, tubes. देखिए spiral lead to a network of tubes क्या कहलाता है, इसको बताना है आपको।
Antennas.
तो देखिए यहाँ पे कह रहा है spiral leads to network of tubes, तो एक तरीके की ये स्पाइरल है और यहाँ पर फिर क्या ट्यूब ही ट्यूब गई है, इसको हम बोलते हैं ट्रैचिया। इसको हम बोलते हैं ट्रैचिया। ये गले में हुआ करता है, इसको ट्रैचिया बोलते हैं और ये यहाँ से यहाँ तक चलता है, ओके। <clears throat> और इसके बाद ये है बहुत सारी ट्यूब्स हुआ करती हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रैचिया। तो पहला question, spiral lead to the network of tube is called trachea, T R A C H E A. अगला, two front limbs of animals are called. Animal के जो सामने के लिम्स यानी कि दो पैर होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं फोर लिम्स। क्या बोलते हैं?
Four limbs.
हाँ, इसको हम बोलते हैं F O R E L I M B S, four limbs बोलते हैं। अगला question number eight, physical process of exchanging gases between the body and air. Body जो होती है गैस लेना और गैस छोड़ना, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं बॉडी का एयर के साथ? ये गैस लेना गैस छोड़ना, जैसे हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इसको बोलते हैं ब्रीदिंग। क्या बोलते हैं?
Breathing on
ब्रीदिंग मतलब सांस लेना, ब्रीदिंग मतलब सांस लेना। अगला, is a hard and strong covering that can be seen in snail. Snail के ऊपर जो हार्ड इस कवरिंग होती है इसको क्या बोलते हैं?
shell.
इसको शेल बोलते हैं, S H E double L, S H E double L.
Yes.
Body of the sheep is covered by which? भाई बॉडी ऑफ द शीप जो होती है वूल कह लो या फर कह लो, क्या कह लो, फर कह लो या वूल कह लो, which is acts as a hot insulator, जो कि बहुत गर्म इंसुलेटर हुआ करती है।
Wool.
अगला क्वेश्चन देखिए, डाउन क्वेश्चन है, long distance movement of animal to escape unfavourable conditions. मतलब जो, uh, जंतु, जंतु होते हैं वो बहुत दूर दूर तक चले जाते हैं, बिकॉज क्यों? अनफेवरेबल मतलब ऐसी कंडीशंस जो उसको पसंद नहीं आती, जो उनके फेवर में नहीं होती है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं माइग्रेशन। क्या बोलते हैं इसको?
Migration.
माइग्रेशन, मतलब एक जगह से दूसरे जगह पर ये ट्रेवल कर जाते हैं, इसको माइग्रेशन बोलते हैं, ठीक है ना। और देखिए, is the flight flightless bird, ऐसी कौन सी बर्ड है जो उड़ नहीं सकती? Kiwi.
Ostrich.
Kiwi, kiwi is a bird, flightless bird जो है वो उड़ नहीं सकती है।
Ostrich
Okay, kiwi is the flightless bird.
Ostrich को बर्ड में नहीं
देखो कीवी जो होता है ना, जन्म से पैदा होते से ही उड़ नहीं पाता है। Body of the bird covered with which, which keep them warm. Bird की बॉडी जो होती है वो किस चीज़ से घिरी होती है जो उन्हें गर्म रखते हैं? तो बिल्कुल भाई किससे घिरी होती है? विंग्स से या फैदर से। किससे घिरी होती है? फैदर। ये जो फैदर हुआ करता है ना बर्ड्स की बॉडी में, ये इनको गर्म रखता है। तो feather, F E A T H E R, feather से घिरी रहती है। अगला, insect exchange gases through small opening on their body known as. <clears throat> देखो जो इस इंसेक्ट्स हुआ करते हैं वो, आ, गैस को लेन देन करते हैं, है ना।
मैंने आज मैंने आज तक लीव्स का सुना था।
<clears throat> नहीं, इंसेक्ट जो होते हैं छोटे छोटे गैस को लेन देन इस नॉन ओपनिंग से करते हैं by the their body surface, उसको बोलते हैं spiracles, S P I R A C L E S. Next है, किसके पास have sharp pointed canine teeth? भाई शार्प पॉइंटेड मतलब बहुत तीखे किसके पास होंगे?
टाइगर।
भाई टाइगर तो है, मगर उसके कौन सी कौन सी क्लास में आते हैं? टाइगर के अलावा कुत्ते में भी होते हैं। इनका नाम है कार्निवोरस। क्या नाम है?
अरे हाँ यार।
जितने भी कार्निवोरस होते हैं उनमें ये कैनाइन टीथ, ये ये जो टीथ कहलाते हैं ना, ये जो दिख रहा है आपको यहाँ पे, ये देखो कितने खतरनाक से टीथ होते हैं जो फाड़ने के काम में आते हैं मांस को, इनको हम बोलते हैं कैनाइन टीथ।
वो जो बाहर निकले होते हैं।
क्या बोलते हैं इनको हम?
पूमा
कैनाइन टीथ। तो कैनाइन टीथ किसमें होते हैं? कार्निवोरस जो होते हैं उनमें कैनाइन टीथ हुआ करते हैं। चलिए अब इसके बाद चलते हैं पाँच नंबर। पाँच नंबर में हमें बोन्स एंड मसल के बारे में पढ़ना है।
अरे बाप
ओके, ये देखिए ये स्केल्टन है, ये देखिए ये कुछ बोन आपको दिखाई दे रही है। ओके, ये देखिए ये ये भी कुछ ज्वाइंट हो रहा है। ओके, ये अपने पास हाथों की हड्डियाँ हैं, ये देखिए ये पैर की हड्डियाँ हैं।
ये हाथ की पैर की लग रही है वो तो।
ओके, और ये पूरा का पूरा स्केल्टन बना हुआ है।
स्केलेटन
आइए देखते हैं अक्रॉस में क्रॉसवर्ड नंबर पजल फाइव। <clears throat> कह रहा कि कौन सी है makes new blood cells in the body. New blood cells को बनाने का काम किसका रहता है बेटा? बोन मैरो का। किसका काम रहता है?
बोन मैरो
हाँ, जो बोन मैरो होता है B O N E M A double R O W, okay, जो बोन मैरो का काम हुआ करता है वो नई ब्लड सेल्स बनाता है। Longest bone in the body femur.
फीमस
Femur सबसे बड़ी जो हमारे पैर में हड्डी होती है उसको हम बोलते हैं पैर की सबसे बड़ी हड्डी।
वो वो पैर की होती है, पैर की पैर पैर। और, और सबसे छोटी होती है वो कान की।
हाँ, फीमर सबसे बड़ी हड्डी हुआ करती है पैरों की। ओके, फीमर होती है। एंड then उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि muscles are under our control. ऐसी कौन सी मसल होती है जो हमारे कंट्रोल में होती है? इन मसल्स को हम बोलते हैं वॉलेंट्री मसल। कौन सी मसल बोलते हैं?
Voluntary
V O U L voluntary, V O U L N T A R Y, voluntary muscle जो होती है हमारे कंट्रोल में होती है। Next question number nine, first seven pairs of ribs are attached in the centre of the chest और टू द, किससे रिब्स अटैच हुआ करती है? रिब्स अटैच होती हैं स्टर्नम से।
लंग्स
किससे अटैच होती हैं?
स्टर्नम
स्टर्नम। भाई लंग्स से रिब्स का कोई रिलेशन नहीं है, स्टर्नम से अटैच होती है। Question number ten, muscles are attached to the bones by tissues is called. Muscles are attached to the bones by tissues. उन टिश्यूज को क्या बोलते हैं जिनसे, जिनसे रिब्स, रिब्स कहाँ पर लिखा है रिब्स?
अरे रिब्स मतलब क्या होता?
हाँ, सेवन पेयर ऑफ रिब्स, पसलियां। रिब्स का मतलब पसलियां। पसलियां जो होती है ना, कनेक्टेड किससे होती है? The pair of ribs are attach to the sternum. Sternum centre के <clears throat> जो होता है,
चेस्ट के सेंटर में।
हाँ स्टर्नम होता है। चलो अगला देखो, यहाँ पे जो क्वेश्चन आ रहा है, muscles are attach to the bones by tissues are is called. <clears throat> Muscles are attach to the bones. Muscle जो होती है बोन्स हड्डियों से अटैच होती है बाय टिश्यूज, टिश्यूज के द्वारा। उन टिश्यूज को आप क्या बोलते हैं? उन टिश्यूज को आप बोलते हैं टेंडन्स। इन टिश्यूज को आप बोलते हैं टेंडन्स। अगला क्वेश्चन डाउन, ठीक है ना। The point at which two or more bones are meet, जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा हड्डियाँ मिलती हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं? जैसे ये पॉइंट है आपके पास, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, उसको जॉइंट्स बोलते हैं।
जॉइंट्स
बिल्कुल सही बात है, उसको हम जॉइंट्स बोलते हैं।
या
अगला
ये बता
<clears throat> ब्लैंक पूछ रहा है, blank skeleton include skull ribcage and backbone. कौन सा स्केल्टन जो होता है स्कल रिकैब एंड बैकबोन पूरा का पूरा आपको दिखाता है, इसको बोलते हैं एक्सियल स्केल्टन। कौन सा स्केल्टन?
दिया।
एक्सियल। तो ये सामने आपके जो स्केल्टन है ये एक्सियल स्केल्टन कहलाता है, ठीक है ना, जो ये सारी चीज़ें आपको दिखाता है। अगला क्वेश्चन है, the backbone is made of the thirty three small bones. जो बैकबोन बनी होती है उसको हम थर्टी थ्री स्मॉल बोन, छोटी छोटी हड्डियों से बनी होती है, उसको हम क्या बोलते हैं?
उनको क्या कहते
उसको हम बोलते हैं वर्टेब्रे। क्या बोलते हैं?
Vertebrae
Vertebrae, V E R T E B R A E. अगला क्वेश्चन है, फिफ्थ है, what joint is found between the skull and the first vertebra of backbone.
vertebrae
कौन सा joint, what, what joint is found between the skull and the first vertebra of backbone. मतलब बैकबोन की जो पहली वर्टेब्रा है और जो स्कल है इसके बीच के ज्वाइंट को क्या बोलते हैं? इसके बीच के ज्वाइंट को आप बोलते हैं पिवॉट। क्या बोलते हैं?
What
pivot बोलते हैं। Last question, this joint allows the movement of the wrist and the ankle. कौन सा ज्वाइंट होता है, है ना, किस ज्वाइंट पे कि, कि, किस ज्वाइंट पे ये हड्डियाँ मूव करती हैं, कलाइयाँ मूव करती हैं, इस ज्वाइंट को क्या बोलते हैं? इसको, है ना, हाँ, इसको बोलते हैं ग्लाइडिंग, ग्लाइडिंग ज्वाइंट।
इस वाले जॉइंट
कौन सा ज्वाइंट?
ये वाले जॉइंट
हाँ, ये कहलाता है ग्लाइडिंग ज्वाइंट। कौन सा ज्वाइंट है ये?
ब्लड
हाँ, ये ज्वाइंट कहलाता है अपना ग्लाइडिंग ज्वाइंट। चलिए तो अगला चलते हैं, ये हमारा फिफ्थ हो गया, पूरा हो गया। तो यही पर हमारा फिनिश होती है पूरी शीट हमने कर ली है फोर्थ पार्ट में, मज़ा आ गया हम लोगों को।
अरे एक और है अभी वर्ड
और नहीं नहीं, सिक्स, फिफ्थ के बाद सिक्स तो कंप्लीट हो चुकी ना, पूरी हो चुकी न, अच्छा nervous system, okay okay okay, nervous system करना है।
नहीं हुई। nervous है यार ये।
देखिए नर्वस सिस्टम में देखिए पूरा पूरा ब्रेन का काम रहता है, ब्रेन कंट्रोल करता है। ओके, ये देखिए,
अरे क्या बना लिया।
ये देखिए हाथ के अंदर से नस जा रही है।
हाथ का
ओके, ये नस जा रही है और यहाँ से खून शायद निकला हुआ है, तो जा करके एक सिस्टम को पता चल जाता है। ये देखिए ये कान बने हुए, ये ह्यूमन ईयर है, क्या है ये ह्यूमन, और ये आँख है।
ह्यूमन ईयर हाँ। आँख।
इन सबका कंट्रोल कौन करता? माइंड करता। मतलब माइंड जो है वो पूरा का पूरा बॉस है ह्यूमन बॉडी का, समझ गए ना। सीपीयू है, क्या है वो? सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। चलिए तो six number worksheet crossword puzzle पे आ जाइए।
और सिक्स पे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Nervous are made up of the cells. Nervous यानी कि पूरे जो हमारा तंत्रिका तंत्र है वो किससे मिलकर के बना हुआ है, उसको हम बोलते हैं न्यूरॉन्स। किससे मिलकर बना है? N E U R O N S, neuron से मिलकर बना है। हाँ, is the largest part of the brain. Brain का लार्जेस्ट पार्ट, ये देखिए ब्रेन है और ब्रेन का ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा होगा येलो से कलर का, इस येलो से कलर के पार्ट को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम लोग सेरेब्रम।
इतना बड़ा
क्या बोलते हैं इसको?
Cerebrum.
Cerebrum. हाँ, cerebrum, C E R E B R U M, cerebrum. अगला क्वेश्चन नंबर आठवां देखिए,
The automatic
six देखिए, सिक्स्थ वाला question, the automatic response of the body to an incidence. Body का तुरंत किसी भी घटना के लिए रिस्पॉन्स कहलाता है। जैसे कि आपको मान लो कोई चीज़ चोट लगेगी तो आप तुरंत एकदम से झटका खा जाएंगे, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। क्या बोलते हैं?
reflex action
reflex action. अगला क्वेश्चन नंबर आठवां है कि what connect the brain to the spinal cord. Brain को स्पाइनल कॉर्ड से, यहाँ से पीछे जो स्पाइनल कॉर्ड होता है, जो सेल्स बनाता है, उससे कौन कनेक्ट करता है? उससे कनेक्ट करने वाले को बोलते हैं मेडुला। क्या बोलते हैं?
medulla
Medulla. Light enters the eye through. Light के अंदर, लाइट जो होती है आंखों के अंदर किससे जाती है? तो लाइट का सामना सबसे पहले होता है ये प्यूपिल से। किससे होता है?
pupils
प्यूपिल से। और बाहर इसके ब्राउन ब्राउन कलर का दिख रहा है, ये है आइरिस। क्या है?
iris
और लाइट अंदर जाती है प्यूपिल से, पुतली से, मतलब इसका लाइट <clears throat> वो उसको कॉर्निया बोलते हैं।
और वो वाइट वाइट
तो प्यूपिल, लाइट किससे जाती है? प्यूपिल से। Is the largest organ of our body. हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है? हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन है हमारी स्किन। क्या है?
अरे हाँ यार
हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन है हमारी स्किन। नहीं। अगला है is also called hind brain. Okay, देखा मसल आपने देखे तो दो प्रकार के ब्रेन में दो पार्ट होते हैं, एक होता है सेलेब सेरेब्रम और ये वाला जो दूसरा पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं सेरेबेलम। क्या बोलते हैं इसको?
Cerebellum
Cerebellum. C E R E C E R E B E double L U M M, cerebellum, cerebellum, ठीक है ना।
cerebellum
तो एक सेरेब्रम होता है, एक सेरेबेलम होता है। तो इसे इसका आंसर क्या है? Cerebellum, C E R E B E double L U M, cerebellum. अगला question, what is a layer of light sensitive receptors at the back of the eye. आंख के पीछे की लेयर को क्या कहते हैं जिसमें सेंसिटिव रिसेप्टर लगे होते हैं? आंख के पीछे की लेयर होती है रेटिना। क्या होती है? रेटिना, जिस पे रिसेप्टर लगे होते हैं उसको रेटिना होती है। Surface of the tongue है मैनी रिसेप्टर कॉल। जो आपकी टंग होती है उस पर खुरदुरे रिसेप्टर लगे होते हैं, उनको रिसेप्टर को हम क्या बोलते हैं? वो टेस्ट का पता लगाते हैं, उन्हें बोलते हैं हम टेस्ट, उन्हें हम बोलते हैं टेस्ट बड्स।
टेस्ट बड्स
बिल्कुल सही।
मैं फिफ्थ में पढ़ा हूँ।
<clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, the membrane which vibrate on receiving the sound. आपके कान में एक परत होती है जिसमें साउंड आता है तो वो आगे पीछे होती है, हाँ वाइब्रेट होती है, तो उसको क्या बोलते हैं?
वाइब्रेट
उसे बोलते हैं ईयर ड्रम। क्या बोलते हैं उसको?
Ear drum
ईयर ड्रम। तो दोस्तों ये थी आपकी साइंस की स्टडी, अब हमने पूरी कर ली है। कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Have a nice day, bye bye.